और आपका स्वागत है NK LifeScience channel पर। Jharkhand Bed entrance exam 2022 आप देने वाले हैं तो श्योर कहीं ना कहीं आप नामांकन लेंगे। यदि आपका रैंक अच्छा होगा तो गवर्नमेंट कॉलेज में जाएंगे। लेकिन मैंने एक वीडियो में बताया है कि यदि आप जॉब करते हैं या आप जॉब करना चाहते हैं, साथ में किसी अदर कंपटीशन एग्ज़ाम का तैयारी करना चाहते हैं, तो आपके लिए गवर्नमेंट कॉलेज नहीं है। हाँ, यदि आप बहुत ही गरीब हैं तो आपके लिए गवर्नमेंट कॉलेज जो है सो बढ़िया रहेगा। इस वीडियो को आप एक बार ज़रूर देखें। इसके अलावा सेमी गवर्नमेंट जो है सो मिडिल साइड में आता है, आप जॉब के साथ साथ पढ़ाई भी कर पाएंगे, उतना ज़्यादा अटेंडेंस का ज़रूरत नहीं पड़ेगा आपको। साठ परसेंट भी कर लेते हैं तो काफ़ी रहता है सेमी गवर्नमेंट में। और फुल टाइम यदि आप रिलैक्स रहना चाहते हैं कि मतलब हमको कुछ भी नहीं करना है, बस आ, हमको इंटरनल एग्ज़ाम देना है और एक्सटर्नल एग्ज़ाम देना है, ना फाइल बनाना है ना क्लास करना है, कुछ भी नहीं करना है, तो इसके लिए प्राइवेट रहता है। लेकिन ध्यान रखिएगा, प्राइवेट में भी दो प्रकार का होता है। एक फुली स्ट्रिक्ट होता है जिसको फुल अटेंडेंस चाहिए, पचहत्तर परसेंट छोड़िए उनको अस्सी परसेंट अटेंडेंस चाहिए, और ऑब्जर्वेशन में निन्यानवे परसेंट अटेंडेंस चाहिए, तभी जा कर के वो आपको आगे का एग्जामिनेशन देने के लिए देंगे। प्राइवेट में भी बहुत अच्छा अच्छा कॉलेज है जो गवर्नमेंट कॉलेज से भी बेटर है, लेकिन हाँ उनका फ़ी स्ट्रक्चर जो है काफ़ी हाई है, लेकिन वो काफ़ी स्ट्रिक्ट है। आप कितनों भी पैसा फेंक दें उनके पास, हिलने वाले नहीं हैं, आपको एग्जामिनेशन आगे नहीं देने देंगे। तो वैसा कॉलेज यदि आप स्ट्रिक्ट कॉलेज नहीं चाहते हैं, आपको पढ़ने का मन नहीं है, बस डिग्री लेना है, तो वैसे स्ट्रिक्ट प्राइवेट कॉलेज में नामांकन ले ना लें, अदरवाइज आपको बाद में परेशानी फेस करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप अपना ज़रूरत के हिसाब से ही कॉलेज चूज करें। दस बीस हज़ार या चालीस पचास हज़ार बचाने के चक्कर में नहीं रहें। यदि आप जॉब कर रहे हैं तो आराम से चालीस पचास हज़ार दो साल में आप कमा लेंगे, लेकिन यदि आप गलत कॉलेज में नामांकन करवा लेंगे तो आपको क्लास करना ही पड़ेगा और फिर आपका गड़बड़ हो जाएगा। यदि आप कंपटीशन एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं और दस बीस हज़ार बचाने के लिए यदि आप गवर्नमेंट कॉलेज में चले गए तो नहीं कर पाएंगे, क्योंकि वहाँ पर आपको आठ से दस घंटा तक का भी क्लास रहता है, ठीक है, तो काफ़ी दिक्कत हो जाएगा। और प्राइवेट बहुत सारा most of the private college में आपको इवन ऑब्जर्वेशन करने का ज़रूरत नहीं है। आप यदि पैसा फेंक देते हैं तो ऑब्जर्वेशन भी नहीं करना पड़ेगा। आप बीएड के नए बच्चे हैं तो आपको बता दूं ऑब्जर्वेशन क्या होता है। स्कूल भेजा जाता है, टोटल आपका यहाँ पर एक मंथ एक टाइम में भेजा जाता है और फिर चार मंथ भेजा जाता है। तो सेमेस्टर थर्ड में आपको चार मंथ जाना पड़ेगा, सेमेस्टर टू में आपको एक मंथ के लिए भेजा जाता है। टोटल पाँच मंथ है। तो यदि आप स्ट्रिक्ट वाले प्राइवेट कॉलेज में हैं तो आपको यहाँ पर पाँचों का पाँचों मंथ जाना पड़ेगा। और यदि आप वैसे कॉलेज में हैं जहाँ पे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता तो आप पाँचों में से एक भी दिन नहीं जाएंगे, फिर भी आपको सारा सर्टिफिकेट मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर मैं कहना चाहूँगा सब कुछ छोड़ दीजिएगा, पर एटलीस्ट तीन महीना का ऑब्जर्वेशन ज़रूर कीजिएगा, पीओटी ज़रूर कीजिएगा, अदरवाइज़ आप कुछ नहीं सीख पाएंगे। थ्योरी से कुछ नहीं होगा। एटलीस्ट आप यहाँ पे तीन मंथ का पीओटी और ऑब्जर्वेशन कर लेते हैं मिला करके तो बहुत बढ़िया होगा। इसीलिए आप अपना कंपटीशन एग्ज़ाम तैयारी जो है सो कुछ दिन के लिए पॉज कर लीजिएगा, जॉब से एक दो महीना का छुट्टी ले लीजिएगा, या एटलीस्ट कम से कम स्कूल जाइएगा, तीन घंटा पढ़ा करके आ जाइए। यदि वहाँ पर आठ घंटा पढ़ाना है, छः घंटा पढ़ाना है तो तीन घंटा पढ़ा करके आ जाइए, लेकिन ऑब्जर्वेशन या पीओटी ज़रूर कीजिएगा। तो यहाँ पर आप सोच करके, इसके अलावा भी आ, कुछ प्राइवेट कॉलेज है जहाँ पर क्या होगा, आपसे शुरू में बोला जाएगा कि एक लाख पचास हज़ार आपको दो साल का लगने वाला है। आप क्या कर लिए, एडमिशन कर लिए, लेकिन वहाँ पर धीरे धीरे वो आपसे दो लाख रुपए ले लेगा। तो अब यहाँ पर कैसे आपको पता चलेगा कि वो दो लाख लेगा कि डेढ़ लाख में ही मान जाएगा? तो यहाँ पर आपको इसके लिए बेस्ट उपाय है सीनियर से बात करना। आपको वहाँ जाना है, जो वहाँ पढ़ रहा है उससे बात कर लें, वो सबसे बेस्ट तरीका है। टीचर्स आपको नहीं बताएंगे, वो आपको डेढ़ लाख ही बताएंगे। बाद में वो एक्स्ट्रा आपसे चार्ज कैसे करेंगे? असाइनमेंट आपको नहीं देंगे, वो कहेंगे मेरे पास है, उनके पास प्रिंटेड असाइनमेंट रहता है, प्रिंटेड असाइनमेंट रहता है, वही वाला वो खुद से जमा करेंगे और आपसे दो हज़ार, तीन हज़ार, पाँच हज़ार करके आपसे चार्ज कर लेंगे। इसके अलावा जब एग्जामिनेशन फॉर्म भरने का आएगा तो यदि तेईस सौ रुपये है एग्जामिनेशन फॉर्म तो वो आपसे तीन हज़ार या फिर पैंतीस सौ रुपये आपसे चार्ज कर लेंगे। तो इस तरह से एक्स्ट्रा चार्ज करते हैं हर एक एक्टिविटी के लिए और आपका डेढ़ लाख का दो लाख चल जाएगा। तो हमेशा प्राइवेट कॉलेज में नामांकन करवाने से, स्ट्रिक्ट जो प्राइवेट कॉलेज है वहाँ पे इस टाइप का कंडीशन बहुत कम देखने को मिलता है, जहाँ पर फकेती होता है, पढ़ाई नहीं होता है, बस डिग्री के लिए लोग जाते हैं और वो कॉलेज भी बस डिग्री के लिए ही खोल के रखे हुए हैं। वैसा कॉलेज में आपको इस प्रकार का फ्रॉड देखने को मिलेगा। तो इस फ्रॉड से बचने के लिए आप सीनियर से बात कर लें कि कितना फ्रॉड होता है यहाँ पर और किस लेवल का यहाँ पर मैनेजमेंट है और किस तरह से स्टूडेंट के साथ ट्रीट किया जाता है। तो पता करने के बाद ही आप कॉलेज चूज करें और ध्यान रखें कि यदि आप जॉब कर रहे हैं तो वैसा कॉलेज चूज करें जहाँ पर अटेंडेंस का ज़रूरत ही ना हो। यदि आप दस दिन भी जाते हैं, नहीं भी जाते हैं तो फ़र्क ना पड़े। कंपटीशन एग्ज़ाम का तैयारी कर रहे हैं तो जा जाएँ या ना जाएँ फ़र्क ना पड़े, वैसा ही जगह पर आप नामांकन करवाएं, तभी आप कंपटीशन एग्ज़ाम का तैयारी कर पाएंगे, अदरवाइज़ आप नहीं कर पाएंगे। जो बच्चे सीखना चाहते हैं, जिनका उम्र नहीं हुआ है, मान के चलिए उन्होंने ग्रेजुएशन अभी जस्ट कंप्लीट किया है, उनका बहुत कम उम्र हुआ है, उनको कैरियर का उतना प्रेशर नहीं है जितना एक उम्रदाज लोगों को है, तो उनको टेंशन नहीं, वो आराम से रेगुलर क्लास कीजिए, मस्ती कीजिए, मज़े कीजिए, पढ़ाई कीजिए। लेकिन जिनका पीजी कंप्लीट हो गया है, अभी जॉब नहीं हुआ है, पच्चीस साल, अट्ठाईस साल, तीस साल वाले जो बीएड करने गए हैं, उनके लिए बेटर है कि कम क्लास करें और जॉब या फिर ट्यूशन पे, कोचिंग सेंटर में जा कर के पढ़ाएं या फिर किसी अदर कंपटीशन एग्जाम पर फोकस करना बेटर ऑप्शन होगा। तो यही जानकारी शेयर करना था। कुछ और भी पूछना है, जानना है तो ज़रूर पूछें। मैं खुद बीएड कर रहा हूं तो आपको रियल और जेन्युइन जानकारी दूंगा। Thank you, signing off.